प्यारे बच्चों नमस्कार। मैं कृष्णकांत देवांगन, व्याख्याता, Ashirwad higher secondary English medium school, आपका यहाँ पर स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं का विज्ञान और प्रौद्योगिकी का पार्ट चार रासायनिक अभिक्रिया कब और कैसी कैसी, इसके भाग चार के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए आ जाइए फिर। बच्चों, हमने अपने पिछले भाग में रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार के आधे भाग को समझ लिया था। आज हम रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार के आधे भाग को समझने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार में अवक्षेपण अभिक्रिया के बारे में बात करने वाले हैं। तो अवक्षेपण अभिक्रिया में ये अवक्षेप होता क्या है बताइए। अवक्षेप एक अघुलनशील पदार्थ है। हम जब दो रासायनिक पदार्थ को एक दूसरे के साथ मिलाते हैं तो वहां पर हमें सफेद रंग का एक ठोस पदार्थ प्राप्त होता है। वह पदार्थ अवक्षेप है। बच्चों, जैसे कि हमने क्रियाकलाप दो में देखा था कि जैसे ही हम खाने के सोडे को गर्म करते हैं तो वह अपघटित होकर कार्बन डाइऑक्साइड बना लेता है। तो अगर हम उस कार्बन डाइऑक्साइड की गैस को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम साधारण भाषा में चूने का पानी कहते हैं, अगर हम उसमें प्रवाहित करें तो क्या होगा? देखिए, तो हम अगर उस कार्बन डाइऑक्साइड को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में प्रवाहित करेंगे तब हमें कैल्शियम कार्बोनेट और पानी मिलेगा। तो हमने यहाँ पर देखा कार्बन डाइऑक्साइड, जिसे हम कहते हैं CO2, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिलकर कैल्शियम कार्बोनेट बना लेगा। तो कैल्शियम कार्बोनेट जो है वह एक ठोस पदार्थ है जिसे हम अवक्षेप कहते हैं। वह हमें नीचे जमा हुआ दिखाई देगा और ऊपर हमें पानी प्राप्त होगा। अगर हम इस अभिक्रिया को समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो हम उसे इस तरह से समझेंगे। तो सबसे पहले वहां पर आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा CaOH2, वह क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। उसके बाद आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा CO2, CO2 क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है। उसके बाद जब वो दोनों मिलता है तब हमें क्या मिलता है? कैल्शियम कार्बोनेट, जो कि है CaCO3। अब हमें आखिरी में H2O मिलता है जो कि है पानी। तो बच्चों, हमने यहाँ पर जान लिया कि ऐसी अभिक्रिया जिनमें बनने वाला नया पदार्थ एक अघुलनशील पदार्थ के रूप में प्राप्त होता है और ऐसी अभिक्रियाएं अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाती है और इस प्रकार बने ठोस पदार्थ को हम अवक्षेप कहते हैं। तो अवक्षेप क्या है? Calcium carbonate. बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। चलिए फिर, तो यहाँ पर उदासीनीकरण से हम क्या समझते हैं?
जैसे ही हम अम्ल और क्षार को मिलाते हैं तो दोनों की प्रकृति वहां पर समाप्त हो जाती है, अर्थात यहाँ पर अम्ल और क्षार की प्रकृति शून्य हो जाती है। हम ऐसे अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो चलिए आइए हम इसे एक क्रियाकलाप के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। आप इस क्रियाकलाप को अपने विद्यालय में शिक्षक के साथ करने का प्रयास करिएगा। तो इस क्रियाकलाप को करने के लिए यहाँ पर जो हमें आवश्यक सामग्री लगने वाली है, सबसे पहले मैं वो आपको बता देता हूँ। तो उसमें सबसे पहले है परख नली, सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, फिनोप्थेलिन और ड्रॉपर। तो सबसे पहले हम प्रयोग में क्या करेंगे? सबसे पहले हम परख नली में 20 बूंदें तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन ले लेंगे। उसके बाद हम उसमें एक या दो बूंद फिनोप्थेलिन की डालेंगे। तो बताइए कौन सा रंग उत्पन्न होगा? तो हम यहाँ पर देखेंगे गुलाबी रंग उत्पन्न होगा। तो हम यहाँ पर रंग से ही पता कर सकते हैं कि विलयन अम्ल है या क्षार। अब इस क्षारीय विलयन में ड्रॉपर द्वारा बूंद बूंद करके तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डाल देंगे। बच्चों, इस क्रियाकलाप को आप सावधानी पूर्वक करेंगे। जब भी आप तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालेंगे तो उसे सावधानी पूर्वक बूंद बूंद करके डालेंगे, नहीं तो एक बूंद अम्ल की अधिकता से हमारा विलयन अम्लीय बन जाएगा। अब जैसे ही मैं बूंद बूंद करके हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालूंगा, वहां पर एक ऐसी स्थिति आएगी कि जब विलयन का गुलाबी रंग समाप्त हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार अम्ल और क्षार की आपसी क्रिया से लवण तथा पानी बन जाएगा। तो यहाँ पर अम्ल क्या है? HCl मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और यहाँ पर क्षार क्या है? NaOH, जिसे हम कहते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड। बच्चों, तो यहाँ पर अगर हम इस क्रिया को रासायनिक समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो हम उसे इस तरह से समझेंगे। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा NaOH और यहाँ पर HCl मिलकर क्या बना रहे हैं? NaCl। तो यहाँ पर NaOH क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, जो कि क्षार है, और HCl क्या है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो दोनों क्रिया कर क्या बना लेंगे? लवण, जो कि क्या है? NaCl, और साथ ही साथ यहाँ पर पानी भी बनेगा जिसे हम कहते हैं H2O। तो बच्चों, यहाँ पर हमने समझा कि जैसे ही मैं अम्ल को क्षार में मिलाऊंगा तो लवण तथा पानी बन जाएगा। हम इस प्रकार की अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। बच्चों, चलिए आइए अब हम आगे ऑक्सीकरण तथा अपचयन अभिक्रिया को समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम ऑक्सीकरण अभिक्रिया को समझ लेते हैं। तो यहाँ पर आपको नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए, ऑक्सीकरण का मतलब क्या है?
ऑक्सीकरण का मतलब है किसी पदार्थ के साथ ऑक्सीजन का संयोजन होना। तो यहाँ पर आपको नाम से ही आपको समझ में आ जा रहा होगा, ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीजन का संयोजन होना। अगर कोई पदार्थ ऑक्सीजन के साथ संयोजन कर लेता है तो हम ऐसे अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि हम उदाहरण में बात करें, लोहे में जंग लगना। आप देखे होंगे घर में अगर आप लोहे को कुछ दिनों तक छोड़ देते हैं तो क्या होता है, उसमें जंग लग जाता है। कैसे? क्योंकि अगर हम लोहे को खुले हवा में छोड़ देते हैं तो वह ऑक्सीजन के साथ क्रिया कर वहां पर ऑक्सीकरण कर लेता है। इसलिए हम कह सकते हैं लोहे में जंग लगना ऑक्सीकरण का एक उदाहरण है। तो चलिए अब हम अगले उदाहरण की बात करते हैं। अगर हम सल्फर को जैसे ही जलाते हैं तो वह वायु में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ क्रिया कर लेता है और सल्फर डाइऑक्साइड बना लेता है। तो हम इस प्रकार की अभिक्रिया को भी ऑक्सीकरण कहते हैं। अगर हम इसे रासायनिक समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो इस तरह से समझेंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा एस। एस का मतलब क्या है? सल्फर। उसके बाद O2 लिखा हुआ दिख रहा है, O2 का मतलब क्या है? ऑक्सीजन। तो दोनों ने एक दूसरे के साथ क्रिया कर सल्फर डाइऑक्साइड बना लिया है। SO2 का क्या मतलब है? Sulphur dioxide. तो हम इस अभिक्रिया के माध्यम से कह सकते हैं कि यहाँ पर सल्फर का ऑक्सीकरण हुआ है। चलिए अब हम आगे अपचयन अभिक्रिया को समझ लेते हैं। तो अपचयन का मतलब क्या है? अपचयन का मतलब है ऑक्सीजन की कमी। तो अगर किसी यौगिक में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो हम ऐसे अभिक्रिया को अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। तो अगर हम इसे उदाहरण के माध्यम से समझना चाहें तो कैसे समझेंगे? जब हम मर्क्यूरी ऑक्साइड को गर्म करते हैं तो गर्म करने पर हमें मरकरी तथा ऑक्सीजन प्राप्त होता है। तो अगर हम इसे रासायनिक समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो इस तरह से समझेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ दिख रहा है two H G O. H G O का मतलब क्या है? मर्क्यूरिक ऑक्साइड। तो वहां पर उसे गर्म करने पर क्या क्या मिल रहा है? एच जी। एच जी का मतलब क्या है? पारा, जिसे हम मरकरी भी कहते हैं। और वहां पर O2 लिखा हुआ दिख रहा है, O2 का मतलब क्या है? ऑक्सीजन। तो देखिए यहाँ पर मर्क्यूरिक ऑक्साइड से ऑक्सीजन की कमी हो गई है। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि मर्क्यूरिक ऑक्साइड का अपचयन हुआ है। बच्चों, अगर हम ऑक्सीकरण या अपचयन को अन्य प्रकार से समझना चाहें तो इस प्रकार से भी समझ सकते हैं। चलिए मैं बताता हूं। ऑक्सीकरण का मतलब होता है हाइड्रोजन की कमी और अगर हम बात करें अपचयन की, तो अपचयन का मतलब होता है हाइड्रोजन का योग। तो ऑक्सीकरण को हम हाइड्रोजन की कमी से भी समझ सकते हैं और अपचयन को हम हाइड्रोजन के योग से भी समझ सकते हैं। तो चलिए ऑक्सीकरण और अपचयन के एक एक उदाहरण में हम इसे हाइड्रोजन की कमी और हाइड्रोजन के योग से समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीकरण में जब भी हम अमोनिया को रक्त तप्त कांच की नली में गर्म करते हैं तो वह अपघटित हो जाता है और अपघटित होकर नाइट्रोजन तथा हाइड्रोजन बना लेता है। तो अगर हम इसे रासायनिक समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो हम इसे इस प्रकार से समझेंगे। तो देखिए वहां पर आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा NH3, NH3 का मतलब क्या है? अमोनिया। तो वह अपघटित होकर क्या बन जाएगा? N2, N2 का मतलब है नाइट्रोजन और H2, H2 का क्या मतलब है? हाइड्रोजन। बच्चों, हम कह सकते हैं इस अभिक्रिया में अमोनिया से हाइड्रोजन अलग हो गया है, इसलिए हम कह सकते हैं यहाँ पर अमोनिया का ऑक्सीकरण हुआ है। चलिए फिर अब हम अपचयन के उदाहरण के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हाइड्रोजन और क्लोरीन संयोजित होकर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना लेता है। तो अगर हम इसे रासायनिक समीकरण के माध्यम से समझना चाहें तो इस प्रकार समझेंगे। देखिए यहाँ पर H2, H2 का मतलब क्या है? हाइड्रोजन, और Cl2 का क्या मतलब है? क्लोरीन। तो यह दोनों संयोजित होकर क्या बना लिया है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। हम यहाँ पर कह सकते हैं बच्चों कि इस अभिक्रिया में क्लोरीन से हाइड्रोजन का योग हो गया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर क्लोरीन का अपचयन हो गया है। तो हम ऐसी अभिक्रिया को अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। बच्चों, तो हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। तो बताइए हमने इस अध्याय के माध्यम से क्या-क्या सीखा? हमने इस अध्याय के माध्यम से यहाँ पर यह जाना कि हमारे चारों तरफ जो रासायनिक परिवर्तन होते हैं वह क्यों होते हैं, कैसे होते हैं, और साथ ही साथ हमने यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया के लक्षण और प्रकार को भी अच्छी तरह से समझ लिया। तो आज हमने रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार में अवक्षेपण, उदासीनीकरण अभिक्रिया एवं ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया को समझ लिया। चलिए फिर मैं आपको कुछ गृह कार्य दे देता हूँ। तो गृह कार्य में आप सबसे पहला प्रश्न लिखिए, ऑक्सीकरण एवं अपचयन के बीच अंतर लिखिए। उसके बाद अगला प्रश्न लिखिए, उदासीनीकरण अभिक्रिया को समझाइए। अब उसके बाद अंतिम प्रश्न लिखिए, अवक्षेप किसे कहते हैं। बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं आपको यह अध्याय अच्छी तरह से समझ आया होगा। तो बच्चों, हम मिलते हैं अपने अगले अध्याय में। तब तक के लिए धन्यवाद।